सो हे गाइस, स्वागत है एक बार फिर से एक नई वीडियो में। सो गाइस, इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि किस तरीके से आप vivo x80 mobile में आप किस तरीके से किसी भी Apps को हाइड कर सकते हो और साथ ही साथ ये भी बताऊंगा कि हाइड हुए Apps को आप कैसे देख सकते हो, यानी कि कैसे एक्सेस कर सकते हो। तो दोस्तों, किसी भी Apps को हाइड करने के लिए सबसे पहले आपको सेटिंग ऐप को ओपन कर लेना है। सेटिंग Apps को ओपन करने के बाद आपको नीचे की तरफ आना है। यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा आपको सिक्योरिटी का, तो आपको सिंपली सिक्योरिटी वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे आप सिक्योरिटी पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरीके से देखने को मिलेगा। अब यहाँ पर नीचे की तरफ आ जाना है। यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा प्राइवेसी एंड ऐप इनक्रिप्शन। देख पा रहे हो प्राइवेसी एंड ऐप इनक्रिप्शन लिखा हुआ है, इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करते ही आपको अपना पासवर्ड बना लेना है जो भी आप रखना चाहते हो। उसके बाद आपके सामने कुछ इस तरीके से देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर लिखा हुआ है hide app, तो आपको सिंपली hide app पर क्लिक करना है और यहाँ से सबसे पहले इस वाले ऑप्शन को इनेबल करना है। लिखा हुआ है व्यू hidden apps, इसको इनेबल कर देना है। इसको इनेबल करते ही दोस्तों आपके सामने सारे के सारे Apps आ जाएंगे। इनमें से जिस भी Apps को आप हाइड करना चाहते हो उसको यहाँ से इनेबल कर दीजिए। तो चलिए मैं फ्लिपकार्ट को हाइड कर लेता हूँ। उसके बाद यहाँ पर चेक मार्क करके ओके करना है। अब दोस्तों जितने भी Apps को यहाँ से इनेबल कर दोगे सारे के सारे Apps hide हो जाएंगे आपके फ़ोन से। दोस्तों मैं आपको दिखा देता हूँ, यहाँ पर देख पा रहे हो कहीं भी फ्लिपकार्ट वगैरह आपको देखने को नहीं मिलेगा। तो अगर इनको देखना होगा तो क्या करना है, आपको दो फिंगर को रखना है अपने होम स्क्रीन पर, यानी कि नीचे से दो फिंगर को रखना है और ऊपर की तरफ स्वैप करना है दो फिंगर को। दो फिंगर को जैसे आप स्वैप करोगे तो आपको अपना पासवर्ड डालना पड़ेगा। पासवर्ड डालते ही दोस्तों आपके हाइड हुए Apps आपके सामने आ जाएंगे। तो इस तरीके से आपको यहाँ पर जो है किसी भी Apps को हाइड करना है और उनको कैसे देखना है ये भी आपको पता चल गया। तो अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा।